नमश्कर दारेक शुब्टाहिं में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सोशल मीडिया का जमाना है हम मानते हैं आप भी चानते हैं हर कोई सोशल मीडिया पर या रातो रात या तो कोई स्टार बन जाता है या हीर उससे जीरो बन जाता है पर वही पर अगर बात करे तो हम लगातार ऐसी चीजे करते हैं जिसे हमें publicity मिले अपनी किसी भी काम की promotion के लिए हम सोचल मीडिया का उप्योग करते हैं वहीं पर कई लोग ऐसे भी है सोचल मीडिया का इसकदर नशा है कि उन्हें अगर वो कोही reels बना रही है Instagram के लिए social media platform के लिए वो अपनी सुरक्षा को भूल जाते हैं यानि अपनी जिंदगी को खत्रे में डाल कर अपनी जिंदगी को ताग पर रखकर वो ऐसे सिस्टन कर जाते हैं जिसा शायद उन्हें आबास मीन होगा कि आने वले समय में उनके सासा उनके परिवार पर किस तरह का परभाब पड़ेगा इस समय आप अपनी मुबाइल स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं यह वीडियो है बहरोगाट का जहां पर रील के लिए एक व्यक्ति किस तरह से पहले पोल पर चड़ता है फिर आपने आपको सेट करता है फिर उसके बाद सीधा चलांग लगा आते हैं चाहिए उसमें आपकी जान भी जा सकती है फिलाल इस वीडियो को देखिए और जंता जरूर अपनी राय रखिएगा क्या ऐसा करना सही है बताना चाहेंगे कानपूर भैरवगाट पर रील के लिए युवक ने बिजली के खंबे से गंगा नदी में चलांग लगा जिसे उन्हें पूरी उमर पच्टाना पड़ता है और उनका बुगतान उसके उनके माता पिता उनके परिवार को भी करना पड़ सकता है माना सोशल मीडिया का जमाना है आप फेमस होना चाहते हैं पर फेमस होने के और भी बड़े तरीके है अपनी जान को जो खुम मन ना हो सकते हैं अच्छी बाते अच्छी पोस्ट शेयर कीजेगा अच्छी वीडियो बनाएगा कोई अच्छा समाज में एक मैसेज देने के लिए बनाएगा पर ये नहीं कि अपनी जिन्दगी को ताक पर रख़गा बताना चाहेंगे कानपूर के बहरगाट पर बिजली के खं लगाकर दंगा नदी में खतरनाक स्टंट करते यूवक का वीडियो लगातर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है फुटिज में दिखाया गया कि लड़का खंबे पर चड़ता है और खड़े होने से पहले खुद को साथदानी से उस खंबे पर खुद को रखता है और उसक ब्यानक यह जो वीडियो है देखकर आप भी ढड़ जाएंगे और लोग जो आसपास कड़े हैं लोग उन्हें मना करने के बजाए वहां पर चिला रहे हैं खुशिया यानि कि हूटिंग कर रहे हैं जैसे पता नहीं वो कितना अच्छा कारनमा कर रहे हैं और यह लोग हैं लोगों को तो मजा चाहिए लोगों को तो मिर्च मिसाला चाहिए पर यह करते हुए कि आपने सोचा आपके घर में अगर माता पिता तक यह वीडियो आपका पहुचेगा उनके मानसिक तो दिल औ दिमाग पर किस तरह का परभाव यह वीडियो डालेगा शायद आपको यह ने आपको 9 महीने कोक में रखा, पाल पोस्कार माता पिता ने इतना बड़ा किया है, आप उनके लिए उनकी आँख का तारा है, उनके लेजे का टुकड़ा है, तो अगर बच्चे को हवा भी गरम हवा भी लग जाती है, तो माता पिता किस तरह से घबरा जाते हैं आपने तो इतने साल उनकी मेहनत को, किस तरह से, यानि मेहनत और उनके प्यार का किस तरह से बड़ा दिया, कि आप इतना खतरनाक स्टंड कर देते हैं, अब बार बार हम आपको कहते हैं, कि आप लोग कुछ भी करने से पहले, युवा पिड़ी से खास कर कहेंगे, अपने माबाप का, जरूर अपनी आँखों के सामने तस्वीर ले आईएगा, उनके उस त्याग को जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि आपकी जिन्दगी सिर्फ आपकी नहीं है, बलकि आपकी जिन्दगी का कही नहीं, आपके परिवेक बार के साथ जुड़ी है, खास कर कि सबसे पहले म माता-पिता से बढ़कर कोई हमडर्द नहीं, माता-पिता से बढ़कर कोई दोस्त नहीं है और माता-पिता के प्यार का मुकाबला कोई नहीं है, क्योंकि निसवार्थ प्यार होता, तो बच्चेört को जीवंस, यानि के जीनी से लेकर मिलत्यु तक रहता है, बले मापब जिनकी ये उलाद होगी, जिनका ये बच्चा होगा, जिगर का टुकडा, अगर उन तक ये वीडियो पहुचेगा, तो किस तरह से उन पर परभाब पड़ेगा, आप करिए जो भी आपको अच्छा लगता, पर ऐसी चीजें मत करिए, जिसे समाज में गलत परभाब पड़े, यूआ पिडियो से गलत चीजों से प्रेरित हो और वो भी ऐसा करने की कोशिश करें, क्योंकि सबसे बड़ी कहेंगे, जान है तो जहान है, ये जिन्दगी फिरना मिलेगी दुबारा, तो इस तरह के स्टंट करके अपनी जिन्दी को गवाने का प्रयास ना करें, और कोल में करंट होता, और जो पानी में जिस तरह से गंगा नदी में शलांग लगाई बैरोकाट में जाकर, कितनी उंचाई से लगाई भगवान ना करें, अगर नीचे कोई पत्थर होता, उस यूवक की जान भी जा सकती, पीछे कोई कांच यसी चीज़ें पड़ी होती, तो वीडिया प्लैट्फार्म पे सुर्खियां बटोरने के लिए ये भी उन्हें होश नहीं रहती, कि आने वले समय में या अगले चंड में हमारे जिंदगी पर किस तरह से परभाव डालेंगे इस तरह से गलत उठाईवे कदब, फिलाल ये वीडियो आपके लिए हमने इसनी अगले आपडेट के लिए जाहिन जबार